Hello guys, welcome back to game वाला की लाइव। तो गाइस जैसे कि आप लोगों को पता ही चल गया होगा, Free Fire India में बैन हो चुका है एंड प्ले स्टोर से भी हट हट चुका है। तो आप भी मेरे दुख में शामिल हो चुके होंगे।
अरे भाई, भाई समझ के बोल रहा हूँ यार, बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो यार।
लेकिन मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, फिर भी अगर आप Free Fire लवर हो या आप Free Fire खेलना चाहते हो तो आप किस तरह से Free Fire डाउनलोड कर, कर सकते हो अभी भी, आज भी, इसी वक्त भी। तो मैं आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ भाई कि किस तरह से आप लोग, अगर आप लोगों को Free Fire खेलना ही खेलना है भाई, तो किस तरह से आप लोग Free Fire डाउनलोड कर सकते हो वो आज इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ।
अरे बाबा!
साथ ही साथ Free Fire मैक्स अभी भी प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, तो Free Fire मैक्स भी बैन होने वाला है या नहीं, Free Fire मैक्स अभी तक प्ले स्टोर पे क्यों अवेलेबल है, क्या, ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उससे पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो झट से फटाफट आपको लाइक कर देना है, चैनल पर नए हो तो subscribe कर देना है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
सो गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते हो, हम अभी जाएंगे गैलेक्सी स्टोर पे एंड यहाँ पे अभी सर्च करेंगे गैलेक्सी स्टोर में Free Fire एंड देखेंगे कि Free Fire अभी भी गैलेक्सी स्टोर पे अवेलेबल है कि नहीं, जो कि अभी बैन हो चुका है प्ले स्टोर से। तो सिंपली हम यहाँ पे सर्च करते हैं Free Fire एंड देखते हैं। तो गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते हो भाई, Garena Free Fire अभी भी गैलेक्सी स्टोर पे अवेलेबल है। तो अगर आप लोग Garena Free Fire के फैन हो एंड आपको गेम खेलना ही खेलना है किसी भी हाल में एंड आपको इंस्टॉल करना ही करना है, तो आप गैलेक्सी स्टोर से Free Fire आज भी अभी भी इस टाइम पे भी इंस्टॉल कर सकते हो और खेल सकते हो भाई।
इतनी खुशी, इतनी खुशी मुझे आज तक नहीं।
एंड गाइज बात की जाए Free Fire मैक्स की, तो Free Fire मैक्स अभी भी प्ले स्टोर पे अवेलेबल है एंड अगर आप लोगों को खेलना है Free Fire मैक्स तो अभी भी प्ले स्टोर से आप इंस्टॉल करके खेल सकते हो एंड Free Fire मैक्स का इंटरेस्ट ले सकते हो। मैं भी मैक्सिमम Free Fire मैक्स ही खेलता था, लेकिन मैं एक आप लोगों को बात बता दूं कि Free Fire मैक्स तो मुझे नहीं लगता कि बैन होगा, क्योंकि Free Fire मैक्स में ज़्यादातर शेयर्स खुद के गरेना के गरेना के ही थे, जो कि गरेना ने खुद Free Fire मैक्स को अपडेट किया था। एंड मुझे लगता है पर्सनली कि गरेना ने जब Free Fire मैक्स लॉन्च किया था तो उस टाइम पे जो भी जितने भी शेयर्स थे या जो भी ग्लिच वगैरह थे या कोई भी प्रॉब्लम्स थी शेयर्स रिलेटेड, कंपनी रिलेटेड, मुझे पर्सनल लगता है कि Garena Free Fire मैक्स जो है वो गरेना ने खुद का डेवलप किया हुआ ऐप है या गेम है। तो इसलिए मुझे तो नहीं लगता कि Free Fire मैक्स बैन होगा, क्योंकि उसमें कोई भी चाइनीज कंपनी या किसी और कंपनी के शेयर्स Free Fire मैक्स में नहीं है। इस इस ये कारण हो सकता है कि प्ले स्टोर पे अभी भी Garena Free Fire मैक्स अभी भी अवेलेबल है एंड आप लोग देख सकते हो। तो एंड एप्पल स्टोर की बात की जाए तो एप्पल स्टोर पे से Free Fire मैक्स जा चुक जा चुका है। लेकिन देखो गाइज, आप अभी जिस जिस एप्पल स्टोर एक अलग ऐप है एंड वहाँ पे आई स्टोर है, तो एप्पल का वहाँ पे कोई प्रॉब्लम्स या ग्लिच हो सकते हैं या सिक्योरिटी इश्यू भी हो सकते हैं, इसके वजह से भी हो सकता है कि एप्पल स्टोर से Garena Free Fire मैक्स जा चुका है। लेकिन अभी भी आज पंद्रह तारीख है, तो पंद्रह तारीख तक भी अभी भी प्ले स्टोर पे free fire मैक्स अवेलेबल है। इसका मतलब अगर बैन होता तो एक दो दिन में हो जाता था free fire बैन होने के बाद में। तो एक्चुअली मुझे लगता है बारह या तेरह तारीख को, मुझे कंफर्म नहीं पता, लेकिन बारह तारीख को free Fire बैन हुआ था। उसके बाद भी अभी दो तीन दिन जा चुके हैं एंड फिर भी still Free Fire Max available है प्ले स्टोर पे। तो मुझे तो नहीं लगता कि free Fire मैक्स जाएगा, लेकिन जिनका लो एंड डिवाइस था वो मैक्सिमम ऐसे ऐसे लोग थे कि जो Free Fire खेलते थे। एंड अभी मुझे तो लगता है कि Free Fire की जो ऑडियंस है वो थोड़ी सी संभल जाएगी, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे थे, बहुत सारे स्टूडेंट या बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जो अंधा पैसा लगाते थे एंड बहुत ही मतलब ऐसे अंधे बन चुके थे, गेमिंग में एडिक्टेड बन चुके थे इस एक टाइप में, जो कि बहुत ही free Fire Free Fire मतलब पूरा उनको लगता था हमारे लिए Free Fire ही सभी सभी चीज़ें। तो ऐसा नहीं है गाइस, गेम को गेम की तरह लेना चाहिए। सो गाइस वो कौन सा भी गेम होने दो, हमें एक लिमिट में खेलना चाहिए या कंट्रोल में करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे थे, बहुत सारे बच्चे ऐसे थे इस गेम में बहुत ही ज़्यादा एडिक्टेड एडिक्टेड थे एंड उनको लगता था हम Free Fire में प्रो है तो हम बहुत कुछ है या हमने बहुत कुछ ये कर लिया है। तो ऐसा कुछ नहीं होता गाइस, हर हर चीज़ जो है लिमिट में खेलने चाहिए एंड एक गेम को गेम की तरह ही खेलना चाहिए। ये सारे लोग बताते हैं आप लोगों को, तो आपको भी ये चीज़ अभी समझ में आई होगी, मैं ये ऐसा होप करता हूँ। एंड हमारे चैनल पे आप लोगों को इसके बाद बहुत सारे कंटेंट, बहुत सारे नए नए game, G T A five, P C game, सारी चीज़ें देखने वाले हो। साथ ही साथ जो लोग B G M I lover है, B G M I भी हम जल्दी स्ट्रीम करने वाले हैं। तो मुझे आप लोग कमेंट में बताना मत भूलिए कि आप लोग कौन सा गेम खेलने वाले हो after Free Fire ban. And अगर मुझे तो नहीं लगता Free Fire मैक्स बैन हो जाता है, लेकिन कोई भरोसा नहीं गाइज, हो भी सकता है, क्योंकि सिक्योरिटी रीजंस की वजह से आप लोगों को पता है पिछले पिछले साल भी पबजी बैन हुआ था, तो कोई कुछ कोई बता बता नहीं सकता गाइज, कुछ भी हो सकता है। तो हम सेफ रहेंगे एंड दूसरे दूसरे गेम्स भी ट्राई करते रहेंगे। एंड हमारा माइनक्राफ्ट तो अभी भी चालू ही है, तो अगर आप लोगों को माइनक्राफ्ट खेलना है, हमारे एस एम पे ज्वाइन करना है, तो आपको डिस्क्रिप्शन में डिस्कॉर्ड की लिंक मिल जाएगी, वहाँ पे आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी एंड आप हमारे साथ आके माइनक्राफ्ट ज्वाइन कर सकते हो, एस एम पे खेल सकते हो। तो एंड जी टी ए फाइव के भी ऑफलाइन वीडियोस आपको मिलने वाले हैं जल्दी, स्टोरी टाइम भी वीडियो आने वाले, स्टोरी टेलिंग भी आने वाले हैं, बहुत कुछ चीज़ें आने वाली आने दिनों में। आई होप आप सपोर्ट करोगे एंड हम जो कंटेंट बनाएंगे उसमें आप साथ दोगे। तो चलिए फिर मिलते हैं इसी किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए have a good day, bye bye, take care. Channel पर नए हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Love you, bye bye, have a good day.